नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से। कल राज्यसभा में पेश होगा जीएसटी बिल, बीजेपी ने सांसदों को जारी किया व्हिप। जीएसटी बिल में संशोधन को हरी झंडी दे चुकी है मोदी कैबिनेट। Bulandshahr Gang-Rape मामले में बीजेपी BSP ने मांगा अखिलेश सरकार से इस्तीफा। Mayawati ने कहा, UP में jungle raj, Bulandshahr के सांसद भोला सिंह ने लोकसभा में उठाया मुद्दा। सोहराबुद्दीन केस में सुप्रीम कोर्ट में अमित शाह के खिलाफ याचिका खारिज। बम्बई हाईकोर्ट के निर्णय को सामाजिक कार्यकर्ता ने दी थी चुनौती। कोर्ट ने शाह को दी थी क्लीन चिट। झमाझम बारिश से दिल्ली हावड़ा रूट पर थमी ट्रेनों की रफ्तार। मुगल सराय रेलवे यार्ड में भारी जल जमाव। सिग्नल फेल होने से ट्रेनें जहां तहां रुकी। और अमिताभ के घर में घुसने की कोशिश में बनवारी गिरफ्तार। बिग बी को सुनाना चाहता था गाना। बिहार का रहने वाला है बनवारी। मूसलाधार बारिश से सोमवार की सुबह मुगलसराय रेलवे यार्ड में भारी जल भराव हो गया। रेलवे ट्रैक में पानी भरने के कारण सिग्नल फेल हो गए और दर्जन भर ट्रेनें जहां तहां खड़ी हो गई। इससे यात्रियों को काफी फजीहत हुई। लगभग पौने दो घंटा बाद बरसात कम होने पर ट्रेनों का परिचालन शुरू हुआ। सिग्नल फेल होने के बाद अप व डाउन की ट्रेनों को मुगलसराय स्टेशन व आउटर के अलावा जीवनाथपुर, कुचमन आदि स्टेशनों पर रोकना पड़ा। मूसलाधार बारिश की वजह से एक हफ्ते में दो बार ट्रेनों के परिचालन पर असर पड़ चुका है। सिग्नल फेल होने से बीते 26 जुलाई को भी साढ़े तीन घंटे तक ट्रेनों की रफ्तार रुक गई थी। बारिश से निपटने के लिए रेल प्रशासन के पास कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं होने से यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। BSP अध्यक्ष Mayawati ने Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था ध्वस्त होने का आरोप लगाते हुए राज्य के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के इस्तीफे की मांग की। Mayawati ने संसद भवन में संवाददाताओं से कहा कि Bulandshahr की दुष्कर्म की घटना से ये साबित हो गया है कि राज्य में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। उन्होंने कहा, इस घटना से साफ जाहिर हो चुका है कि Uttar Pradesh में कानून का राज नहीं, jungle raj चल रहा है। BSP सुप्रीमो ने कहा कि मुख्यमंत्री को इस जघन्य घटना की जिम्मेदारी लेते हुए नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा, अगर Uttar Pradesh नहीं संभाला जा रहा तो बेहतर होगा कि मुख्यमंत्री के पद से नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। ये मेरी सलाह है। Uttar Pradesh के Bulandshahr जिले में हुए gang-rape मामले में मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने पुलिस अधिकारियों को इस घटना का खुलासा करने के लिए 24 घंटों का अल्टीमेटम दिया है, जिसके बाद अधिकारियों की नींद उड़ गई है। अखिलेश के सख्त तेवर के चलते अब तक SSP और इंस्पेक्टर समेत चार अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है, जबकि अभी और कई अधिकारियों पर गाज गिरने की संभावना है।
मुख्यमंत्री ने घटना को बेहद गंभीरता से लेते हुए मुख्य सचिव दीपक सिंघल को तलब किया और प्रमुख सचिव देवाशीष पांडा और पुलिस महानिदेशक जावेद अहमद को फौरन घटनास्थल पर भेजने का निर्देश दिया। उन्होंने एक बयान जारी कर कहा कि इस मामले में प्रभावी कार्रवाई न होने की स्थिति में पुलिस विभाग में उच्चतम स्तर पर भी कार्रवाई हो सकती है। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ सोहराबुद्दीन एनकाउंटर मामले में फिर से जांच की मांग वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को खारिज कर दिया। सोहराबुद्दीन एनकाउंटर मामले में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ दोबारा जांच की मांग वाली याचिका सामाजिक कार्यकर्ता हर्ष मंदर ने दायर की थी। अपनी याचिका में हर्ष मंदर बंबई हाईकोर्ट के आदेश को चुनौती दी थी। बंबई हाईकोर्ट ने सोहराबुद्दीन एनकाउंटर मामले में अमित शाह को क्लीन चिट दी थी। अभिनेता अमिताभ बच्चन के घर में घुसने के आरोप में एक शख्स गिरफ्तार किया गया है। वह रविवार दोपहर को घर की चार दीवारी फांद कर घुसा था। गिरफ्तार आरोपी बुलेट बनवारी लाल यादव बिहार का रहने वाला है। खुद को गायक बताने वाला बनवारी अमिताभ बच्चन को अपना गाना सुनाना चाहता था। शुरुआती जानकारी में पता चला है कि ये शख्स पास जाकर उन्हें गाना सुनाना चाहता था। गौरतलब है कि अमिताभ के मुंबई में दो घर हैं, प्रतीक्षा और जलसा। एक में अभिषेक ऐश्वर्या रहते हैं और दूसरे में अमिताभ और जया। मुंबई में जगह की कमी है, इसलिए बहुत सारे घरों के दरवाजे सड़क पर खुलते हैं। ऐसे में प्रशंसक अक्सर उनके गेट के बाहर उन्हें एक नज़र देखने के लिए खड़े हो जाते हैं। जब भी अमिताभ घर पर होते हैं तो वे बाहर निकलकर उनका अभिवादन भी करते हैं। Uttar Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्रियों को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। उनको दो महीने में सरकारी बंगला खाली करना होगा। कोर्ट ने कहा, उनको बंगला दिए जाने का कोई अधिकार नहीं। UP के मुख्यमंत्री रहे एनडी तिवारी, राजनाथ सिंह, मुलायम सिंह, Mayawati, कल्याण सिंह और राम नरेश यादव को बंगले मिले हुए थे। अब उनको आजीवन मिले बंगले खाली करने होंगे। ये सभी बंगले लखनऊ में हैं। दरअसल Uttar Pradesh में एक सरकारी आदेश जारी किया गया था, जिसमें कहा गया था कि पूर्व मुख्यमंत्रियों को सरकारी बंगले दिए जाएंगे। 2004 में लोक प्रहरी नाम के एनजीओ ने सुप्रीम कोर्ट में इस आदेश को चुनौती दी थी। याचिका में कहा गया था कि ये आदेश रद्द किए जाएं और अगर इसे जारी रखा गया तो बाकी राज्यों में भी इसका असर पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के बाद आदेश सुरक्षित रख लिया था और अब अपना आदेश सुनाया है। तीन दिन पहले दिल्ली के आईजीआई एयरपोर्ट पर डीएमके सांसद को थप्पड़ जड़ने वाली राज्यसभा सांसद शशिकला पुष्पा को जयललिता ने एआईएडीएमके से बाहर कर दिया। पार्टी महासचिव जयललिता ने कहा कि शशिकला को एआईएडीएमके की छवि खराब करने के चलते पार्टी से निकाला गया। शशिकला पुष्पा पर आरोप है कि उन्होंने शुक्रवार को डीएमके के सांसद तिरुचि शिवा को सरेआम चार थप्पड़ मार दिए थे। बताया जा रहा है कि डीएमके सांसद ने तमिलनाडु की सीएम जय जयललिता के खिलाफ कुछ कमेंट किया था, जिसके बाद शशिकला ने उन्हें थप्पड़ जड़ दिया। सोमवार को शशिकला ने यह मुद्दा राज्यसभा में भी उठाया। उन्होंने कहा, मेरी जान को खतरा है, मुझे संवैधानिक पद से इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया जा रहा है, लेकिन मैं इस्तीफा नहीं दूंगी।
राज्यसभा में सोमवार को सऊदी अरब में भूख प्यास से बेहाल भारतीय कामगारों का मुद्दा भी उठाया गया। इस पर विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा कि भारतीयों को लाने के लिए कल वीके सिंह सऊदी अरब जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि भारतीयों को लेकर नियमों में ढील देने के लिए सऊदी अरब के विदेश और श्रम मंत्रालय से भी बात की गई है। उन्होंने बताया कि वहां भारतीयों को खाना उपलब्ध कराया जा रहा है। इससे पहले राज्यसभा में रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के आमिर खान पर दिए गए बयान को लेकर हंगामा हुआ। पर्रिकर ने कहा कि सदन के सदस्यों को पहले वीडियो देखना चाहिए और उसके बाद वे इसे कुछ तय करें। कांग्रेसी सांसद गुलाम नबी आजाद ने कहा कि पर्रिकर का बयान देश के अल्पसंख्यकों के लिए धमकी से कम नहीं है। Mayawati ने इस मामले पर सदन में पीएम मोदी के बयान की अपील की। बार बार परमाणु अप्रसार संधि की दुहाई देने वाले चीन ने खुद ही इसका उल्लंघन किया है। चीन ने 2010 में एनपीटी रिव्यू कॉन्फ्रेंस में रखे प्रस्ताव का उल्लंघन करते हुए पाकिस्तान को न्यूक्लियर रिएक्टर्स उपलब्ध कराए हैं। एक ताजा रिपोर्ट से ये खुलासा हुआ कि चीन ने एनपीटी का उल्लंघन किया है। आर्म्स कंट्रोल एसोसिएशन रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के मानकों के तहत नहीं आता, इसलिए उसे परमाणु रिएक्टर्स देना एनपीटी के नियमों का साफ तौर पर उल्लंघन है। ये याद रखना जरूरी है कि चीन ने एनटीपी का हवाला देकर ही एनएसजी में शामिल होने का भारत का रास्ता रोका था। चीन ने कहा, गैर एनपीटी देश को एनएसजी में शामिल करने से परमाणु अप्रसार के प्रयासों को धक्का पहुंचेगा। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।